हलो गाईज पैल कुम डू देजे मडे नीज तो गाईज आज हम बात करेंगे मार्बल सनमेटिक उनिवर्स की अपकमिंग फेस फोर के एक अपडेट के बारे में वो अपडेट है थी एटरनल्स का तो फाइनली पता यह चलाए के 2 यार उनिस में सितंबर के मैनी से एटरनल्स का काम चालू हो जायगा यानि कि BFX Capture और ये shooting एक कमरे में होगी जैसा कि आप साथ जाते हो कि BFX की movie एक कमरे में मनती है तो ये पूरा मामला एक कमरे में होगा और देन इसके हमें कोई भी feature, effects या कुछ भी poster वेकर रिवल्ड नहीं हो पाएंगे और जैसा कि आप जानते हो कि इस टाइप की जितनी पी movie होती हैं जैसा Guardian of the Galaxy बेगरा तो ये सारी एक उसमें बनेंगी तो ये सारा काम एक गुप्त में होगा जो कि सतंबर से 2019 से चालू हो जाएगा तो उमीद करते हैं कि ये movie हमें 2020 में फाइनली दिसम्बर के महिने में देखने को मिल जाएगी तो फेसपूर की ये movie काफी लाजावा होने वाली है और 100% ये movie कनेक्टर होगी डारेट थैनॉस से तो काफी मज़ा आने वाला है और बात करते हैं फीचर अपडेट के बारे में अपकमिंग केप्टर माबल मुवी में एक चीज़ रिविल्ड करी है कि I don't know मेरा केरेक्टर रोल क्या है उन्होंने सिंपल इतना बूला फाक्स और माविश टूडियो की जो आपस में डील चल लाई दिसनी की फाइनली इसे एप्रूवल मिल चुका है यूरूपेयन कंपणी की तरफ से और देन ब्लाइक पैंदर 2 के जो डेरेटर हैं वो फाइनली भी मीटिंग में गया है और देन मीटिंग के टाइम जब वो लॉट के आएंगे तो देखते हैं कि क्या क्या अपडेट आते हैं ब्लाइक पैंदर 2 के माइकल डेकलस को ऑफिचली वाल्क ओफ दा फैम मिल चुका है जो कि नियॉक सिटी में काफी अच्छा बड़ा सा बना हुगा है उन्हें एक स्टार मिला है काफी बड़ा जैसा कि अब सब को बता था कि सेजैम के भी हाली में शूटिंग चल लही थी और फोटोग्राफी हो रही थी वो कंप्रेट हो चुकी है जो कि एक बेल्ट के साथ रिवेल्ट करा गया है और एविंजर इंफटी वार का एक कौन सा बार्ट राउंच करा गया है जो कि फुल एच्टी में अगर आपको डाउंडूड करना है तो लिंकें डिप्रेशन दैन उसके बाद फाइनली श्रैक और पॉसेंट बुट्स रिबूट बनाई जा रही है और यह मूवी मुझे काफी पसंद है और यह मूवी आपको कैसे लगते कमिन श्रेक्षा में जोलू बताना कैसा लग अपडेट अगर आप यह वीडियो यूटूब पे देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें फेस्बूक पे देख रहे हैं और यह लिंक में आपको यह वीडियो पसंद आया तो प्लिपनी लाइक कमेशिये को रो जो बंद इस वीडियो को नहीं देख